हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? Welcome है augastu learning platform पे और मैं हूं आपकी बायो टीचर। सो आज हम chemistry का नेक्स्ट टॉपिक बच्चों पढ़ने वाले हैं और वो टॉपिक होने वाला है हमारा BEHAVIOUR OF GASES पे। जी हाँ, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके कंपटीशन एग्जाम्स के लिए और हम आज इसी टॉपिक से रिलेटेड जो है बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा शुरू होने वाला है टॉपिक आज का boyle's law. जी हाँ, boyle's law एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। इसमें से बहुत सारे इसके डायरेक्ट डेफिनेशन से, डायरेक्ट लॉ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सो, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये जो boyle's law होता है, ठीक है ना बच्चों, ये जो boyle's law होता है ये क्या होता है। तो the volume of a fixed amount of gas at a constant temperature is inversely proportional to its pressure. Okay, क्या बता रहा है बच्चों ये लॉ क्या बता रहा है कि किसी भी स्थिर ताप पर, ठीक है ना बच्चों, किसी भी स्थिर ताप पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है। सिंपल, मेरे साथ बत, एक बार आप याद कर लीजिए फटाफट से कि जब भी जब भी किसी भी गैस की बात हो रही है, उसकी बिहेवियर की बात हो रही है, तो ये लॉ आता है हमारे सामने, जो लॉ का नाम क्या है बेटा, बॉयल्स का नियम। बॉयल्स का नियम क्या कहता है कि किसी भी स्थिर टेम्परेचर पर, ठीक है ना, किसी भी आप कह सकते हो कांस्टेंट, स्थिर मतलब क्या हो गया बेटा, कांस्टेंट, कांस्टेंट टेम्परेचर यानी तापमान पर गैस की जो नियत होती है बेटा, ठीक है ना, गैस की जो नियत मात्रा होती है यानी जो फिक्स्ड अमाउंट होता है गैस का, उसका जो आयतन होता है बेटा, उसका जो क्या होता है बेटा, वॉल्यूम, उसका क्या होता है बेटा, वॉल्यूम, आयतन, उसके दाब का, ठीक है ना, उसके pressure, दाब मतलब क्या हो गया बेटा, दाब मतलब हो गया pressure, उसके pressure का इन्वर्सनली प्रोपोर्शनल यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और अगर आपसे डायरेक्ट डेफिनेशन आ गया और पूछ रहा है कि ये नियम किससे संबंधित है, चार आपके पास ऑप्शन दे रखे हैं, तो आपको क्या लगाना है बेटा, boyle's law. ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, boyle's law. Now अब हम दूसरे लॉ पे बात करते हैं। हालांकि इस चैप्टर में बहुत सारे लॉज आपको पढ़ने हैं। दूसरा जो लॉ है बेटा वो है charles law. अब हम ये भी देखते हैं कि charles law क्या होता है। ठीक है, So the volume of a fixed amount of a gas, फिर से बोल रहा है एक फिक्स्ड अमाउंट पे, ठीक है ना, स्थिर दाब पर किसी गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप का, बात समझ में आ रहा है, उसके परम ताप का सीधा अनुक्रमानुपाती होता है। यानी fixed amount of gas at a constant pressure, okay, constant pressure is directly, हमारा boyle's law क्या था बेटा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, और हमारा charles law क्या कहता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसके एब्सोल्यूट टेम्परेचर पर, उसके एब्सोल्यूट मतलब परम ताप पर। तो जब एब्सोल्यूट टेम्परेचर की बात हो जाती है बेटा तो वो हो जाता है charles law, और जब कांस्टेंट टेम्परेचर की बात हो जाती है बेटा तो वो हो जाता है boyle's law. Simply boyle's law में जब बात होती है बेटा किसी भी गैस के कांस्टेंट टेम्परेचर, मतलब कि किसी भी एक फिक्स अमाउंट, अ, पर हम कह सकते हैं फिक्स टेम्परेचर पर गैस का जो एक नियत मात्रा का जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है बेटा, उसके pressure के इन्वर्सनली प्रोपोर्शनल होता है। लेकिन चार्ल्स क्या कहता है, चार्ल्स कहता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है, और एब्सोल्यूट टेम्परेचर पे सारी चीजें होती है, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हो T is equal to 273 degree plus temperature को यहाँ पे सेंटीग्रेड में किया गया। तो ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा charles law. आई होप कि आपको boyle's law और charles law दोनों क्लियर हो गया। एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे बताया जा रहा है, नोट क्या है कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर, ठीक है, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे बात हो रही है। So the theoretically lowest possible temperature जो कि होता है minus two seventy three degree Celsius, जो कि कॉल्ड एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। बेटा इसी को कहते हैं, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर क्या होता है, तो वो होता है minus two seventy three degree centigrade, ठीक। At this temperature the volume of all gases become zero. इस टेम्परेचर पे जितने भी प्रकार की गैसेस होती हैं ना बेटा, उन सबकी वॉल्यूम क्या होती है, वो जीरो होती है, शून्य होती है। नाउ नेक्स्ट जो हम लॉ पढ़ेंगे बेटा वो है आपका आवोगाद्रो नियम, ठीक है। आवोगाद्रो लॉ क्या होता है ये भी देख लेते हैं। ये रूल ये कहता है कि समान ताप, ठीक है ना, सेम टेम्परेचर एवं दाब, सेम pressure पर सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या भी क्या होती है बेटा? समान होती है। यानी equal volume of all gases at the same temperature and pressure contain same number of molecules. ठीक है ना, यही तो कहता है आवोगाद्रो रूल कि सेम टेम्परेचर और pressure पर ऑल गैसेस के जो इक्वल आयतन होते हैं उनमें अणुओं की जो मॉलिक्यूल्स के जो नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो भी सेम होते हैं। बात समझ में आ रही है? ये है Avogadro law. Now the volume of 1 gram molecule of different gases, यहाँ पे एक एग्जांपल दे रखा है, at a normal temperature and pressure is 22.4 liters happens and this 22.4 liters contains 6.0 के power 22 multiply 10 to the power 23 molecule. So सामान्य एक नॉर्मल टेम्परेचर और pressure पर मेनी गैसेस के 1 ग्राम अणु का, 1 ग्राम ध्यान रखिएगा, 1 ग्राम मॉलिक्यूल का जो आयतन होता है बेटा वो 22.4 लीटर होता है और इस 22.4 लीटर में 6.0 के power 22 multiply 10 to the power 23 molecules होते हैं। याद रखिएगा ये डायरेक्ट वैल्यू आपके एग्जाम्स में जो है पूछा जाता है। ठीक है, चलिए ओके। यहाँ पे एक नोट भी आपको नजर आ रहा है। नोट क्या है कि the energy of an ideal gas depends on the number of moles. ठीक है ना बेटा, यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, किसी भी आदर्श गैस की जो ऊर्जा होती है वो किस पर निर्भर करती है? संख्या पर निर्भर करती है, वॉल्यूम पर निर्भर करती है, मोल की संख्या पर निर्भर करती है, या इनमें से कोई नहीं। तो आदर्श गैस की जो बेटा ऊर्जा होती है मोल की संख्या पर निर्भर करती है, याद रखिएगा ये। ठीक है, स्टेट इक्वेशन दिया हुआ है, अवस्था इक्वेशन दिया हुआ है, समीकरण। सो यहाँ पे PV is equal to NRT, जहाँ पे R क्या है बेटा, R आपका मोलर गैस कांस्टेंट है, और PV is equal to RT मतलब N की वैल्यू कितनी है, 1, तो उस हिसाब से PV is equal to RT हो जाएगा, है कि नहीं, किसी गैस के लिए। ओके, नाउ नेक्स्ट हेडिंग है बेटा इस टॉपिक में गैसों का विसरण, यानी diffusion of gases. Diffusion gases क्या होता है बेटा? The natural process of mixing of gases against the earth gravity while there is a difference in density is called diffusion. Okay, so घनत्व के अंतर रहते हुए पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने के नेचर, मतलब जो उनका ये बिहेवियर है जिसमें वो जो है एक दूसरे से क्या हो जाते हैं बेटा, वो एक दूसरे में डिसॉल्व हो जाते हैं, उसके इस नेचर को या आप कह सकते हो उनके इस प्रोसेस को कहा जाता है बेटा diffusion. बात समझ में आ रहा है कि द, ये एक नेचुरल प्रोसेस है जहाँ पे आप देख पा रहे हो कि अर्थ ग्रेविटी मतलब कि गुरुत्वाकर्षण यानी ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसके अगेंस्ट जो होते हैं गैसेस जो होते हैं आपस में क्या हो जाते हैं बेटा, आपस में इन्वॉल्व हो जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं। नाउ नेक्स्ट लॉ क्या हो गया बेटा, नेक्स्ट लॉ होने वाला है graham's law. ग्राहम्स का नियम देखते हैं, ये नियम क्या कहता है। ठीक है, गैसेस पे है, ये है गैसेस ऑफ diffusion पे दिया गया नियम है ग्राहम्स का गैसेस ऑफ diffusion का नियम। इसमें बताया जा रहा है कि एक नियत ताप एवं दाब पर गैसों की विसरण की जो आपेक्षिक गतियाँ होती हैं उनके घनत्व, बेटा ध्यान दीजिएगा, उनके घनत्व या उनके मॉलिक्यूलर वेट के, आप कह सकते हैं उनके मॉलिक्यूलर वेट के वर्गमूल के क्या हो जाती है, इन्वर्जनली प्रोपोर्शनल हो जाती है। दैट मीन्स कि the relative speeds of diffusion of gases at constant temperature, constant temperature पे बात हो रही है और pressure पे बात हो रही है, इन्वर्जनली प्रोपोर्शनल होता है to square root of their density और मॉलिक्यूलर वेट के। ओके, इसके अलावा the rate of diffusion of hydrogen gases is 4 times more than rate of diffusion of oxygen gas. जो ऑक्सीजन गैस की जो विसरण की गति होती है ना बेटा, ठीक है ना, ऑक्सीजन गैस के विसरण गति से 4 गुना क्या होती है, यानी विसरण की गति, यानी ऑक्सीजन गैस के विसरण गति से 4 गुना अधिक होती है, ठीक है ना, 4 टाइम्स ज्यादा होती है। ओके, नेक्स्ट हमारा हो जाएगा पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। ठीक है, इसके लिए आपको पूरा पीरियोडिक टेबल बहुत अच्छे से याद करना पड़ेगा।
मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ, ठीक है, जब हम पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं तो हमारे पास सबसे पहले यही लॉ आता है, मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ। एक रशियन साइंटिस्ट है जिनका नाम था डी आई मेंडलीफ, ठीक है। इन्होंने क्या किया था बेटा, 19वीं शताब्दी के बीच में, ठीक है, इन्होंने क्या किया, तत्वों तथा उनके यौगिकों के तुलनात्मक स्टडी की और एक नियम दिया जिसे मेंडलीफ का आवर्त नियम कहा जाता है बेटा। क्या कहा जाता है? मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ कहा जाता है। क्या कहता है ये लॉ मेंडलीफ का? ये कहता है इनके हिसाब से कि जो एलिमेंट्स होते हैं, जो तत्व होते हैं, उनका फिजिकल और केमिकल नेचर, ठीक है ना बेटा, उनका फिजिकल और केमिकल कैरेक्टर उनके मॉलिक्यूलर वेट के, उनके मॉलिक्यूलर वेट के पीरियोडिक, मतलब लाइक हम कह सकते हैं आवर्त फलन होता है। यानी कि फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज जो होती है एलिमेंट की, वो पीरियोडिक फंक्शन शो करती है उसके एटॉमिक मासेस के लिए। ये आपको क्या कहता है, ये मेंडलीफ लॉ कहता है, ठीक है। और ये मेंडलीफ द्वारा बनाई गई एक पूरी, हम कह सकते हैं 9 क्लास, ठीक है, यहाँ पे 9 ग्रुप्स हैं इस पूरे पीरियोडिक साइकिल में, और 7 पीरियड्स जो हैं वो दिए गए हैं, पूरे पीरियोडिक टेबल को इन्होंने क्रिएट कर रखा हुआ है। नाउ उस टाइम पे मेंडलीफ ने, आ, आ, क्या था कि उनको पूरी तरीके से सारे एलिमेंट्स जो है वो पूरी तरीके से उन्होंने इंक्लूड कर लिया था। ज्ञात सभी तत्वों के शामिल करने के अतिरिक्त बहुत सारे ऐसे भी एलिमेंट्स थे जो उन्होंने ब्लैंक छोड़ दिया था, क्योंकि उन्होंने उसके बारे में, मतलब उनको उसके बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं था, ठीक है। So in addition to including all the elements known up to that time and Mendeleev left rooms, बहुत सारे आप देखोगे ब्लैंक अभी भी है, ठीक है, क्योंकि अननोन एलिमेंट्स थे, वो खोजा नहीं गया था उस वक्त तक। डिफेक्ट्स की अगर बात करें कि इसके क्या दोष है इस, इस साइकिल के, ठीक है, इस चार्ट के, तो सबसे पहला है कि हाइड्रोजन को जो है आप कह सकते हो, अ, क्षार धातु और हेलोजन जैसे, अ, डबल नेचर के दोनों क्लासेस में इन्होंने रखा, ठीक है ना। हाइड्रोजन को प्लेस्ड किया both the group of dual behaviour like alkali metal and halogens, इनमें एक ये डिमेरिट देखा गया। दूसरा, इक्वल कैरेक्टर वाले एलिमेंट्स को अलग-अलग रखा गया था, जैसे कि कॉपर हो गया, ठीक है, जैसे कि पारा हो गया, ऑर्गन हो गया, ठीक है, एल्यूमिनियम हो, अ, सॉरी, अ, प्लैटिनम हो गया, इन सबको इन्होंने क्या किया था, अलग-अलग रखा था। तीसरा डीमेरिट कह सकते हैं कि उच्च परमाणु भार वाले तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों के पहले रखा गया, जैसे कि आयोडीन को जो है वो टेल्यूरियम के बाद रखा गया, जबकि आयोडीन का मॉलिक्यूलर वेट जो था वो क्या था, कम था इन कंपैरिजन टू टेल्यूरियम के।
समस्थानिकों के लिए स्थान नहीं था, ठीक है। दूसरा नेक्स्ट इनमें ये था डीमेरिट कि आठवें क्लास के, ठीक है ना, आठवें ग्रुप के थ्री एलिमेंट्स को एक साथ ही इन्होंने क्या किया था, ग्रुपिंग किया था, ठीक है। और मेंडलीफ के पहले डॉबेराइनर और एक और साइंटिस्ट थे न्यूलैंड्स ने भी एलिमेंट्स के ग्रुप्स को व्यवस्थित करने की कोशिश की थी, बट क्लासिफिकेशन में मतलब इन्होंने क्या किया, सक्सेसफुल ये नहीं रहे, उसके मेथड को क्लासिफाई करने में सक्सेसफुल नहीं रही है। ओके, इसके बाद <clears throat> आप देखोगे डॉबेराइनर के 1870 में एक इन्होंने क्या किया था, ट्राई किया था, जर्मन साइंटिस्ट थे ये, इन्होंने क्या किया, तीन तीन तत्वों वाले कुछ ग्रुप्स को चुना और उन ग्रुप्स को क्या किया, कंबाइन किया। उस टाइम तक जो है ज्ञात तत्वों में केवल थ्री कह सकते हैं कि थ्री ट्राइड्स जो है वो कर सकते थे, बल बल्कि इनके रिजल्ट्स में ये था कि ये बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं हुआ, ये थ्योरी बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं रही, इन्होंने कोशिश की बट सक्सेस नहीं रही, ठीक है। नेक्स्ट आपका है न्यूलैंड्स प्रिंसिपल्स ऑफ ऑक्टावेब्स, ठीक है, 1866 में ये आया था, साइंटिस्ट का नाम था जॉन न्यूलैंड्स, ठीक है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बताया कि एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक मास के आरोही क्रम में, ठीक है ना, इंक्रीजिंग ऑर्डर में व्यवस्थित की उन्होंने किया था, और 56वें एलिमेंट थोरियम पर उन्होंने आके वो फिनिश किया, समाप्त किया। मतलब कि जो आप कह सकते हो कि ही arrange the known elements in increasing order of atomic mass ended with thorium the fifty sixth element, ठीक है। उन्होंने और क्या पाया इसमें, उन्होंने पाया कि एवरी एट एलिमेंट्स का जो कह सकते हैं कि जो गुणधर्म था पहले एलिमेंट्स के गुणधर्म के समान था, ठीक है, ऑक्टावेब जो था, ठीक है। उन्होंने इसकी तुलना आ, किससे की थी, इन्होंने इसकी तुलना इनका कंपेयर किया, ठीक है, इन्होंने अश, संगीत के अष्टक से की और इसीलिए इनको अष्टक का नियम कहा जाता है, ऑक्टेव के से इन्होंने रिलेट किया। Like he found that the properties of each of the eight elements are similar to those of the first elements, and uh, dharma he compared it to the octave of music and hence is called a theory of octave. उसी के नाम से इन्होंने इसका नाम रख दिया थ्योरी ऑफ ऑक्टेव, ठीक है। इनके आ, कह सकते हैं कि इनका सिद्धांत केवल कैल्शियम तक ही लागू होता है, ठीक है। न्यूलैंड्स की कल्पना की ये प्रकृति में केवल 56 एलिमेंट्स ही है, ठीक है, तथा भविष्य में कोई अन्य तत्व नहीं मिलेगा, इनको ये पूरा यकीन था कि इससे ज़्यादा कोई एलिमेंट्स नहीं है, ठीक है। बट ऐसा नहीं था, ये गलत साबित हुआ क्योंकि इनके बाद भी 56 के भी बाद कई सारे एलिमेंट्स जो है जो है आए, ठीक है, केम हुए, मतलब आए, सामने आए, खोजा गया।
इस टेबल पे न्यूलैंड्स ने पुट किया टू एलिमेंट्स को एक साथ, ठीक है, दो तत्वों को एक साथ रख दिया और कुछ अनइक्वल एलिमेंट्स को एक स्थान पर रख दिया। और इन्होंने ये इसी वजह से इनका जो ऑक्टेव का जो थ्योरी था वो भी असफल ही सिद्ध हुआ। नेक्स्ट, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल क्या कहता है, आधुनिक आवर्त सारणी क्या कहती है, ये भी देख लेते हैं। सबसे पहले 1931 में मोजले ने दिया था। इनके अनुसार एलिमेंट्स के गुण उनके एटॉमिक नंबर के जो है आ, कह सकते हैं पीरियोडिक फंक्शंस होते हैं, ठीक है। और इसमें और बताया कि आधुनिक मॉडर्न जो पीरियोडिक टेबल में जो आवर्त की संख्या होती है, जो पेरियो पे, कह सकते हैं पीरियड नंबर्स होती है, सेवन होती है, और ग्रुप की संख्या नाइन होती है, ठीक है। और ग्रुप एक से लेके आपके सात तक दो सब ग्रुप्स होते हैं, ए एंड बी में बटे होते हैं, और इस प्रकार सब ग्रुप्स को लेकर कुल वर्गों, कुल ग्रुप्स की जो नंबर्स टोटल संख्या होती है वो अठारह होती है। फर्स्ट नंबर जो होता है हर, हर एक पीरियड्स में फर्स्ट जो मेंबर होता है वो क्षार धातु है, ठीक है, ठीक है, एल्कलाई एल्कलाइनिंग मीडियम है, मीट मेटल है सॉरी। और लास्ट वाला जो मेंबर है कोई इनर्ट गैस, सिर्फ पहले जो होता है वो पीरियड का पहला जो मेंबर होता है वो हाइड्रोजन जैसा एक्सेप्शन माना जाता है। मतलब लाइक कह सकते हैं alkaline metal and last member of inert gas and inert gas only the first member of the first period is hydrogen which is an exception, वो भी एक्सेप्शन था। दूसरी चीज है कि आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या 57 से लेकर 71 तक को लेथेनाइट श्रेणी में इन्होंने रखा और एटॉमिक संख्या 89 से लेकर 103 तक एक्टिनाइट श्रेणी कहा जाता है उसमें रखा था। ये भी आपसे पूछा जाता है कितने नंबर तक के श्रेणी को लेथेनाइट कहा जाता है, किस कितने तक को एक्टिनाइट कहा जाता है। फिर यहाँ पे इम्पोर्टेंट नोट आप देख सकते हैं कि रेयर मतलब जो दुर्बल मृदा आवर्त सारणी में 118 जो केमिकल एलिमेंट्स में से 17 जो एलिमेंट्स है एक स्पेशल ग्रुप्स में है और ये स्पेशल ग्रुप से लेथेनाइट ग्रुप के केमिकल एलिमेंट्स के 15 एलिमेंट्स और स्कैंडियम और एट्रियम को ऐड करके क्या किया इन्होंने, अर्थ मेटल धातु बनाया, जिसको हम उसी नाम से जानते हैं, ठीक है। ये एक स्पेशल नोट में हमने यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है।
और साथ ही साथ यहाँ पे बताया जा रहा है कि दुर्लभ मृदा धातु विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक, अ, सामानों, डेस्क ड्राइव्स, एमपी प्लेयर्स, ठीक है, मिनिएचर चार्जेबल बैटरीज जो आप यूज़ करते हैं, display, TV monitors, night vision चश्मा, मोबाइल फ़ोन आदि के, अ, जो है कह सकते हैं निर्माण में, अ, जो है डेवलपमेंट में हेल्प करता है, यूज़ होता है। And it is also of a great importance in the manufacture of missile, sorry missile, ठीक है। अ, इसके अलावा जितने भी जेट फाइटर इंजन्स होते हैं, अंडर वाटर मशीन्स होती है, डिटेक्टर्स होते हैं, उनके भी डेवलपमेंट और उनके भी कह सकते हैं मैन्युफैक्चर में इसका यूज़ कर सकता है। ग्लोबली, ग्लोबल लेवल पे देखा जाए तो, अ, दुर्लभ जो ये पर्टिकुलर, अ, चीज़ है, चीन जो है फर्स्ट नंबर पे है और उन्होंने ज़्यादा यूज़ करके डेवलपमेंट की है। उसके बाद ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया, भारत, अमेरिका और मलेशिया का स्थान है। ओके, नाउ नेक्स्ट अगर बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, दैट इज आयनन विभव, आयोनाइजेशनल पोटेंशियल, ठीक है। यानी ये क्या होता है ये भी देख लेते हैं। ऊर्जा की वो न्यूनतम मात्रा जो एलिमेंट के गैसीय परमाणु, ठीक है ना बेटा, गैसीय परमाणु की बाह्यतम कक्षा जो आउटर सेल होती है उससे एक इलेक्ट्रॉन को निकाल बाहर करने के लिए जरूरी होती है। तो ऐसे, अ, कह सकते हैं कि ऐसे फैक्टर को हम कहते हैं आयनन विभव, ठीक है, आयोनाइजेशनल पोटेंशियल कहा जाता है, ठीक है। तो आज के सेशन में बेटा हमने यहाँ तक बात की, ठीक है। अ, नेक्स्ट सेशन में हम इसके आगे के टॉपिक को कवर करेंगे। नहीं, आगे के टॉपिक भी बहुत ज़्यादा नहीं है, उसको भी हम कवर कर सकते हैं, तो उसको भी ले ही लेते हैं। ओके, सो नेक्स्ट में क्या बोल रहा है, एक सेकेंड, हाँ, सो नेक्स्ट में बोल रहा है, नेक्स्ट हेडिंग है बेटा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है? When a neutral atom accept an electron the resulting energy is called electron affinity. मतलब जब उदासीन परमाणु एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो उसके रिजल्ट में जो भी एनर्जी बेटा उत्पन्न होती है उसको इलेक्ट्रॉन की बंधुता यानी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहा जाता है, ठीक है। ग्रुप सेवेंथ ए के जो एलिमेंट्स की इलेक्ट्रॉनिक जो एफिनिटी होती है वो बहुत हाई होती है। सबसे अधिक जो होती है वो क्लोरीन की होती है। क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी होती है, क्लोरीन की होती है बेटा। नेक्स्ट आते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणात्मकता। किसी एलिमेंट्स की परमाणु की वो क्षमता, वो कैपेसिटी जिससे वो क्या कर सकता है, साझेदारी के इलेक्ट्रॉन्स को जोड़, अ, के पेयर्स को अपनी ओर क्या कर सकता है बेटा, अट्रैक्ट कर सकता है, खींच सकता है, अफेक्ट कर सकता है, और उस एलिमेंट्स उसको उस तत्व की क्या कहते हैं बेटा, इलेक्ट्रॉनिक, अ, नेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहते हैं। मतलब the ability of atom, ठीक है, of an element to attract the shared electron, जिस जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर्स को अट्रैक्ट कर सकता है टुवर्ड इटसेल्फ, अपनी तरफ खींच सकता है, उसी को कहा जाता है उस एलिमेंट का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ठीक है, यहाँ पे एक और क्वेश्चन आ रहा है, किस कौन सा एलिमेंट है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा होती है, वो होता है बेटा फ्लोरीन। इंपॉर्टेंट नोट में बता रहा है the inert gas have the lowest melting point while group I V element have the highest melting group. किसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, किसका कम होता है, वो भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो ये बेटा ये वाला जो टॉपिक है वो हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। फिर नेक्स्ट सेशन में मैं chemistry के नए टॉपिक को लेके आऊंगी और हम जल्द मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you.